मंधू आज एक बहुत महतोपूर्ण और गंभीर विशह पे ये प्रेसवारता रखा गया है अब से थोड़े देर पहले प्रियंका वाडरा जी ने एक स्टेटमेंट दिया है प्रियंका वाडरा जी ने कहा है कि जहां कॉंग्रेस के कैंडिडेट मजबूत है वहां तो हम जीतेंगे मगर जहां कमजोर है वहां कॉंग्रेस ने हलके उमीदवार उतारे हैं ताकि वो कैंडिडेट बीजेपी के वोट काट सके आप सोचिए जरा आज GOP is equal to VKP आप सोच रहे होंगे यह GOP is equal to VKP का अर्थ क्या है Congress अपने आपको Grand Old Party कहती थी और VKP मतलब Vote Cutty Party अपने आपको भारत वर्ष का सबसे बड़ी Political Party कहने वादी Congress Party आज एक Vote Cutty बनके रह गई है यह हकीकत आज स्वेग Congress Party की General Secretary राष्टे महा सचिव प्रियंका वादरा ने माना है सुईकार किया है बंधूँ एक शब्द प्रधानमंत्री शी नरेंदर मोदी जी ने कॉइन किया था और वो शब्द था महा मिरावटी और आज इस शब्द क्यों चरितार्त होते हुए हम सब देख रहे हैं कैसे प्रियंका वादरा General Secretary of the Congress Party आप उनके नियत में ही खोट देखिए नियत में ही मिलावट देखिए कि Congress Party जीतने के नहीं लड़ रही है अधिकांस उनके Candidate हारने के लिए लड़ रहे है और वोट काटने के लिए लड़ रहे है जिस Party की पूछ इतने वर्षों से भारत वर्ष में रही हो और जिस Party की जो परिवार है उस परिवार की सदस्या और General Secretary खुद मालती है कि अधिकांस Party के Candidates जीतने के लिए नहीं लड़ रहे है वो केवल वोट काटने के लिए लड़ रहे है तो एक बात तो आज पश्ट है और तय है कि Congress Party हार चुकी है Congress Party जीतने के लिए लड़ नहीं और प्रियंका गांदी जी ने पहले भी कहा था कि हम तो 2022 की तयारी कर रहे है 2022 की विदानसभा की चुनाव की तयारी कर रहे है ये चुनाव तो हम ऐसे ही rehearsal के तोर पे लड़ रहे है तो ये तय है कि Congress Party हार चुकी है और प्रियंका वाडरा जी ने आज हार माना है जीतना इनका लक्ष नहीं हारना इनका लक्ष है सकरात्मक्ता अर्थात Positivity इनका लक्ष नहीं है नकरात्मक्ता अर्थात Negativity इनका लक्ष है और सौ टके की बात आदर्निय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हमेशा कहा है कि इनका एक ही लक्ष है मोदी हटाओ येन केन प्रकारेन मोदी हटाओ इनका एक ही लक्ष रहा है और आज हम कहना चाहते है कि नकरात्मक्ता की जीत कभी नहीं हो सकती है हमेशा ही साकरात्मक्ता और जो चीज आगे बढ़ाती है जो चीज विकास करती है जो पॉजिटिविटी को लेकर आगे बढ़ती है जीत हमेशा उसकी होती है आज महा मिलावटी की परिभाशा को देखी समाजवादी पार्टी बस्पा और कॉंग्रेस ये तीन पार्टीों का समीकरन है कॉंग्रेस तो अलग लड़ रही है समाजवादी पार्टी बस्पा ये गटबंदन बने हुए मगर आज जिस प्रकार का स्टेट्मेंट कॉंग्रेस पार्टी की महासचिर ने दिया है मिस वाडरा ने दिया है एक सवाल उठता है ये गटबंदन में है ये गटबंदन में नहीं है ये रिष्टा क्या कहलाता है कम से कम इसका स्वष्टिकरण तो दे हैं तो महा मिलावटी में confusion is the key word भ्रह्म एक बहुत महत्वपून शब्द है खुद Congress Party जानती नहीं है कि वो इस किनारे है या उस किनारे है अगर सही माइने में हिंदी में कहा जाता है ना तीन में ना तेरा म आज Congress की परिस्थिती ठीक ऐसी है कि आज प्रियंका वाडराजी ने जो statement दिया है उसका अगर लबो लुबाब निकाला जाए तो आज हिंदुस्तान का बच्चा-बच्चा यही कहेगा कि Congress Party ना तीन में है ना तेरा में है Congress Party का एक ही दिये मोडी हटाओ, भोट काटो, बीजेपी हराओ, क्यूँ? स्वभावी के में दो किसी भी कीमत पर बीजेपी को नहीं आने देना, बीजेपी के प्रती डर मिस वाडरा के मन और मस्तस्क में चाया हुआ है आखर यह प्रियंका वाडराजी बीजेपी से इतना डर्ती क्यूं है? मैं बताता हूँ भाई बेल पे, मा बेल पे, पती बेल पे, जिनके भाई, मा और पती बेल पे हो स्वभावी किये हैं, वो जेल से डरेंगे, वो जेल से डरेंगे और इसी लिए भरस्टाचारी परिवार, जिस परिवार ने हिंदुस्तान के साथ भरस्टाचार किया, जो परिवार अज बेल प पर चाहे vote कटवा पार्टी बन कर ही क्यों नहीं बीजेपी को रोकना है वरना सक्चाय की जीत होगी और सच्चाय की जीत होगी तो भरस्टाचार की हार होगी। बीजेपी का वोट काटना उसका अर्थ क्या होता है बीजेपी का वोट काटने का अर्थ होता है विकास को काटना विकास को रोगना विकास के गती को रोग देना उसे ठाम देना बीजेपी का वोट काटने का अर्थ यह भी होता है कि परिवारवाद को बढ़ावा देना तमाम पॉलिटिकल पार्टी चाहे समाजवादी पार्टी हो बसपाओ और कॉंग्रेस हो इनका एक अहीं लक्ष है एक ही इनका ध्येय है जहां नरेंदर मोदी जी का एक ध्येय है कि आपके बच्चे और हमारे बच्चे का भविश्य किस प्रकार से सुधर सके मजबूत सरकार वर्सिस मजबूर सरकार यहां विश्य बहुत लंबा डिसकेशन हुआ है हमने मायवती जी को भी सुना था एक बार उन्होंने कहा था कि हमें 2019 में हिंदुस्तान में मजबूत सरकार नहीं चाहिए मजबूर सरकार चाहिए नवीन पटनायक जी ने भी कहा था मजबूर सरकार चाहिए आज प्रियंका वारा भी कह रही है कि हमें इस तिर सरकार और मजबूर सरकार नहीं चाहिए एक मजबूर सरकार चाहिए इसलिए हम वोट काटने के रोल में आ गए हैं हम तो नहीं जीतेंगे अच्छे काम करने वाले को किस तरह रोकना है ये हमारा उद्देश है बंदो दो सवालों के साथ मैं आपने इस बायुत को समाप्त करूँगा पहला सवाल मिस प्रियंका वाडरा से है जो कॉंग्रेस की जनरल सेकर्टरी है मिस वाडरा आपने कहा कि आप के जो कैंडिडेट कमजोर है वो केवल होट काटने के लिए है अधिकानश कैंडिडेट आपके कमजोर है आप अपने आपको किस श्रिणी में देखती है आप अच्छे कैंडिडेट है या आप मजबूत कैंडिडेट नहीं है क्योंकि अगर आप मजबूत कैंडिडेट होते तो आप बनारस से लड़ते हैं कहीं न कहीं अपने आप को आप शायद कमजोर कैंडिडेट ही मानती है जो की है तो आप इसका उत्तर दीजे कि आप अपने आप को किस प्रकार का कैंडिडेट मानती है और आप बनारस छोड़ के क्यूं चली गए। दूसरा, अमेठी में किस प्रकार का चुनाव हो रहा है। अमेठी में वोट काटने का चुनाव हो रहा है या लक्ष कुछ और है। प्रियानी खाई और चपाने पुल गोजा एक लिया है तो प्रियानी खाई जी तो समझ नहीं है ना फॉरन अफेर्स क्या होता है वो इस खाई नहीं समझती नहीं है वो इमच्योर लीडर है एक बात देखिए हिंदी में कहावत है बंद मुट्टी लाक की खुली मुट्टी खाक की जब वो जनरल सेकरेटरी बन गई तो हमनों सब जान गया है देश जान गया कि उनमें समझ नहीं है फॉरण अफेर्स क्या होता है किस प्रकार से देशों के हेड्स मीट करते हैं क्या डिस्कॉशन होता है अभी थोड़े दिर में अजर बसूद का आने वाला है उनमें कब रहने जाना है ये सब तो फूरसत मिले फिर फॉरण अफेर्स का मतलब एक ही है भारत से काला धन को लेके वहां डिपोजित करना वहां पर मकान खरीदना उसकी रेजिस्ट्री कराना और उसके साथ बेक आप सामक कंपनी खोनना अपने आपको ब्रिपिशब भोशित कर देना उनका एक ही फॉरण अफेर है मोदी जी का फॉरण अफेर का आता है भारत के हाग को मजबूत करना भारत बाते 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 बीच में कॉंग्रेस से बहुत सवाल उखा दिया है और मंदिर के दर्शन है देखिए जहां तक मंदिर का सवाल है भारती जनता पाटी से जो सवाल पूछ रहे हैं उनको स्पष्ट रूप से हम बता दे कि मंदिर के सवाल को लेकर भारत के सरवाधीक लोकप्रिय प्रधानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी ने स्वेल एक इंटर्व्यू में अपने विशय को रखा था मंदिर कैसे बनेगा कब बनेगा कोट का रूट इत्यादी इन सब विशयों पे बड़ी स्पष्टता के साथ आधर्निय नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर दिये थे तो एक प्रवक्ता के नाते जब हमारे सबसे बड़े नेता ने इसका उत्तर दिया हुआ है मैं उसे दोहराना उचित नहीं मानूंगा मगर जिन लोगों ने ये प्रश्न भारती जनतापाटी और नरेंद्र मोदी जी से पूछा है मैं एक बात का उत्तर जरूर दोगा कि आज हमें गर्व है कि कुछ लोग जो अपने आपको हिंदू तक कहने से शर्माते थे घबराते थे दुखी होते थे जो हिंदू कहने से घणा करते थे अपने आपको जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहते थे कि राम का वजूद नहीं है राम का अस्तित्व नहीं है राम डिस नौट एग्जिस्ट आज नरेंद्र मोदी जी ने उन्हें विवस कर दिया है कि वो राम के भक्त बना के अपने आपको प्रस्तुत करे शिव भक्त अपने आपको कहलाएं गर्व से आज वो अपने आपको हिंदू दिखाना चाहते हैं ये परिवर्तन समान में परिवर्तन नहीं है ये बहुत बड़ा परिवर्तन है जैश्री राम मैंने उसका उत्तर दिया, मुख्य विशय मंदिर का है, आप सब का अधिकार है कि मंदिर के विशय में हम से सवार करें, उसका उत्तर स्वेंग मानने प्रदान मंत्री जी ने एक साक्षातकार अर्थात इंटर्विव में दिया है, विस्तार से दिया है किसने कहा मंदिर का जिक्र नहीं है बीजेपी का हम एक मात्रा ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जो गर्व से मंदिर का जिक्र करते है गर्व से जैशी राम कहते है और हमने उन लोगों को भी जो लोग अपने आपको हिंदू तक मानने को तयार नहीं थे जो हिंदू आतंगवादी हमें कहते थे, जो लोग भगवान राम के अस्तित्यो को ही नकारते थे सुप्रीम कोट में, आज वो अपने आपको हिंदू सिद्ध करने में लगे हैं, इससे बड़ी गल्व की बात क्या हो सती है? अमें, इस एवरी इशू cannot be drawn into a political battlefield. I'm sorry, मैं इस पे कोई comment नहीं करना चाहता, ना हम बहुत स्पश्टता के साथ कहना चाहते हैं, कि हर विशय को राजनेतिक अखाडे में नहीं कीचना चाहिए हैं. तो इतने दिनों तक फिर अगर वो जानती थी और मान गई कि उनके ध्यान देने से कुछ अच्छा हो सकता है Congress Party का, तो फिर बहुत देर क्यों कर दिया? उनके भाई साब तो कर नहीं पा रहे थे, तो पहले से ही ध्यान देना था, तो कम से कम वो एक्सेप्ट तो करती है कि बाकी लोगों के ध्यान देने से कुछ नहीं होता है, उनको आना पड़ रहा है ध्यान देने की, और खुद आज वो सुईकार कर रही है कि अधिकान्स हमारे कैंडिडेट जो है, वो केवल हारने के लिए लड़ रहे हैं और वोट काटेंगे, तो ये वोट कटवाने के लिए इतना ध्यान देने की क्या वज़ रखता है, बनारा से लड़ जाना चाहिए था, नहीं मैंने इसका उत्तर दिया, हिंदी में भी दिया, हिंदी में भी बोला, नहीं एक बार बोला, पूरा कट कर दीजेगा उसमें से, प्रियंका जी का वो वीडियो जो बच्चों के साथ आया है, जिसमें बहुत अबद्र भाशा का प्रयोग भी प्रदानमंत्री जी के खिलाफ किया गया है, वो वीडियो मैंने देखा है, मुझे बहुत खेध हुआ है, मैं एक बात स्पष्टता के साथ कहूँ, प्रियंका जी की अपरिपक्वता, इम्मेच्यॉर्टी आज सामने आया है, देखिए जब इनका परिवार इतने सालों तक रहा राज में, एजुकेशन के कुछ किया नहीं, आज एक इम्मेच्यॉर्टी के साथ बच्चों के बीच मे जाके राजनीती करने की कोशिश कर रही है, एक बच्चा घर में भी है, मतलब अध्यक्ष है, तो उनको ठीक करे जरा, उनको बोले किस प्रकार से वो पूरे राजनीती को संभाले, वो तो कॉंग्रेस में, he has failed, he is a grown-up boy in the house, Congress अध्यक्ष वो नहीं कर पा रहे हैं कुछ, औ और ये बच्चों के साथ राजनीती करना और प्रधान मंत्री खिलाब जिन शब्दों का प्रयोग किया है, वो बहुत गंदी बात है, ऐसे नहीं होना चाहिए.